दोस्तों बात करें Google का, यहाँ पे pixel 7 आया है, लेकिन pixel 7 के अंदर जो प्रोसेसर लगा है Tensor G2, लोगों के उसके बारे में काफी सवाल है। लोगों का कहना है क्या ये पहले वाले Tensor जैसा है, क्या ये भी सैमसंग की टेक्नोलॉजी पे बना है, इसके अंदर मोडेम कौन सा है, पिछली बार के Tensor से क्या इंप्रूवमेंट हुआ है। जैसे कि आप लोग को मालूम है Google ने अपने पिक्सल की जो 6 लाइनअप थी उसके अंदर उन्होंने अपना Tensor इंट्रोड्यूस किया था और बाद में पता चला था कि ये Tensor एक रीब्रांडेड एक्सिनोस है। तो Tensor G2 की कहानी क्या और कंपेयर कैसे करता है Snapdragon 8 plus Gen 1 और एप्पल के A16 Bionic के साथ, आज इस वीडियो के अंदर पता लगाते हैं। By the way 8 plus Gen 1 के साथ ही कंपेयर कर रहा हूं मैं, क्योंकि एक राज की बात बता सकता हूं आपको, अगले महीने क्वालकॉम जो है ना वो अपना Snapdragon 8 Gen 2 निकालने वाली है और उसके जो फोन है वो दिसंबर से आना चालू होंगे, लेकिन इंडिया के लिए जो पहला फोन प्लान है वो जनवरी में। कौन सा फोन हो सकता है नीचे कमेंट में गेस करके बताओ आप लोग, मैं आपको फ्यूचर की वीडियोस में हिंट और देता रहूंगा। लेकिन यहाँ पे सबसे पहले बात करते हैं आखिर Snapdragon 8 plus Gen 1, Tensor का G2 और जो आपका आईफोन का बायोनिक चिपसेट है A16, उन तीनों के अंदर यहाँ पे एग्जैक्टली फर्क क्या पड़ता है। देखो सबसे पहला डिफरेंस मैं बताना चाहूंगा मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस का। Tensor G2 अभी भी सैमसंग की 5nm टेक्नोलॉजी पे बेस्ड है, बिल्कुल सही सुना, सैमसंग की 5nm है, 4nm नहीं है। जबकि 8 प्लस Gen 1 हमने देखा कि 4nm पे बेस्ड है और 8 Gen 1 के बाद 8 प्लस Gen 1 आई तो उसने काफी मेजर इंप्रूवमेंट्स यहाँ पे दिखाए थे और लॉन्ग टर्म टेस्टिंग में ये बात साबित भी हुई। और वही बात करें TSMC की 4nm पे आपकी एप्पल की A16 Bionic chip भी है, बिल्कुल आप लोगों ने सही सुना। अब देखा जाए तो इसका एक इंपैक्ट ये पड़ रहा है कि यहाँ पे क्या पिक्सल में हीटिंग होगी, क्योंकि Tensor में पहले यहाँ पे हीटिंग हुई थी और पिक्सल 6, 6 Pro और इवन 6a भी काफी हद तक इसके शिकार थे। लेकिन मैं आपको बता सकता हूँ यहाँ पे पिक्सल के अंदर आपको हीटिंग इतनी ज्यादा देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि Google यहाँ पे पता खेल क्या खेल रही है। Google यहाँ पे क्या कर रही है कि डायनेमिकली जब भी आप फोन को यहाँ पे ज्यादा यूज करेंगे तो फोन की परफॉर्मेंस गिरा देगा, क्लॉक स्पीड कम गिरा देगा, जिससे बैटरी भी कम खाएगा और आपकी इतनी ज्यादा हीटिंग नहीं होगी। लेकिन सॉफ्टवेयर कुछ इस तरीके से रखा है कि यहाँ पे आपको ज्यादा अच्छा एक्सपीरियंस भी देखने को मिले और इतना परफॉर्मेंस में ड्रॉप आपको देखने को नहीं मिले। लेकिन फिर भी देखा जाए तो उतना एफिशिएंट नहीं है जितना आपको स्नैपड्रैगन या एप्पल की A16 Bionic मिल रही है, ये एक बात है। इसके अलावा बात की जाए तो इन्होंने यहाँ पे Tensor के अंदर क्या किया पता है, जो Tensor इनकी पहली वाली थी उसी को ही बेस बनाते हुए ये लोग अपने नए Tensor प्रोसेसर को इन्होंने इंट्रोड्यूस किया है, यानी कि इनके आर्किटेक्चर में कोई ज्यादा मेजर चेंजेस नहीं है। अगर मैं सीपीयू वाइज बात करूं तो Tensor G2 में आपको देखने को मिलता है 2.85 गीगाहर्ट्ज के दो Cortex X1 कोर, दो A78 के कोर है और चार A55 के कोर है। A75 के कोर इससे पहले Tensor 1 के अंदर थे। इसके साथ ही 8 प्लस Gen 1 में एक मैसिव इंप्रूवमेंट है Cortex X2 कोर का, जहां पे सिंगल कोर का Cortex X2 3.2 गीगाहर्ट्ज का, फिर A710 के तीन कोर और चार कोर है A510 के। और वहीं बात करें एप्पल के A16 Bionic की, बेसिकली बात करें तो हेक्सा कोर क्लस्टर है जहां पे दो हाई परफॉर्मेंस कोर है जिनको नाम दिया गया एवरेस्ट और जिनकी क्लॉक स्पीड है 3.46 गीगाहर्ट्ज की, और ऐसी चार हाई एफिशिएंसी कोर्स है जिनको सॉटूथ बोला गया जिनकी क्लॉक फ्रीक्वेंसी 2.02 गीगाहर्ट्ज।
ओवरऑल बात की जाए तो यहाँ पे अच्छी परफॉर्मेंस आपके एप्पल के 16 बायोनिक और Snapdragon 8 plus Gen 1 की है। इवन 8 प्लस Gen 1 कुछ मामलों में A16 Bionic के भी आगे निकल जाता है। वहीं अगर मैं सीपीयू परफॉर्मेंस के बारे में बात करूं तो यहाँ पर जो आपका टेंसर है वो हल्का सा पीछे छूटता हुआ देखने को मिलता है। एक तो उसका आर्किटेक्चर भी पुराना है, प्रोसेस फैब्रिकेशन भी पुरानी है, ऊपर से सैमसंग की फाइव एन एम पे बेस्ड है, तो यहाँ पर एक जो लैक होता है वो आपको यहाँ देखने को मिलता है Tensor G2 में। तो Tensor G2 तो यहाँ चलो थोड़ा पीछे हो गया और आपका Snapdragon 8 plus Gen 1 तो यहाँ सबसे आगे निकल रहा है, फिर A16 निकल रहा है। लेकिन वहीं अगर हम आगे बात करें जीपीयू का क्या, क्योंकि सीपीयू तो एक खेल होता है, सीपीयू सारे काम नहीं करता, जीपीयू में भी ग्राफिक्स की परफॉर्मेंस जरूर रहती है, गेमिंग का भी मजा तो रहता है, और गेमिंग में कहानी थोड़ी सी ट्विस्ट है। जैसे की बात किया तो इस बार यहाँ पे इन्होंने जीपीयू चेंज करके माली का G710 GPU लिया है और G710 GPU की खास बात यह थी कि ये एग्जैक्ट सेम जीपीयू यहाँ पे डिमेंसिटी 9000 में भी यूज किया गया था और इस जीपीयू को कॉन्फ़िगर किया जा सकता है 7 कोर और 10 कोर में, लेकिन टेंसर वालों ने सिर्फ 7 कोर को यहाँ पे इनेबल किया, यानी कि 7 कोर का जीपीयू यहाँ पे देखने को मिलता है। बात की जाए तो ये जीपीयू पहले जैसी परफॉर्मेंस निकालेगा, लेकिन बस थोड़ा सा यहाँ पे पावर एफिशिएंट यहाँ पर थोड़ा सा हो गया। लेकिन बात की जाए तो यहाँ पे एक अच्छा हार्डवेयर के साथ साथ ग्राफिक्स एक्सपीरियंस भी देखने को मिल सकता है। देखो सिंपल सा कहने का मतलब है, अगर मैं 8 plus Gen 1 A16 Bionic से कंपेयर करूं तो ये भी यहाँ पे हल्का सा थोड़ा सा पीछे रहता है, जबकि 8 प्लस Gen 1 में एड्रीनो 730 जीपीयू जो कि काफी ज्यादा एफिशिएंट हुआ है, प्लस आपको एक अच्छा गेमिंग का एक्सपीरियंस भी निकाल कर देता है, साथ ही साथ हाई एफपीएस में उसके अंदर आप गेमिंग भी कर सकते हैं। और इसके साथ ही इस लिस्ट में जो सबसे पावरफुल जीपीयू है वो है एप्पल का, जिसके अंदर आपको 5 कोर का जीपीयू है, लेकिन इस कैटेगरी में सबसे फास्टेस्ट जीपीयू यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। और टेंसर जो रहता है वो पिछली बार से इंप्रूव्ड हुआ है उसका GPU as compare to Tensor 1, लेकिन जो Tensor G2 का जीपीयू है वो कॉम्पिटिशन के सामने थोड़ा सा है। और इसलिए बोला गया जो Google पिक्सल होता है ना वो ऑलराउंडर डिवाइस होता है, ऐसा नहीं कि प्रॉपर गेमिंग खेलने के लिए बने। और गेमिंग के हिसाब से लेने वाले हो तो होगा कि 8 प्लस Gen 1 के ऊपर थोड़ा शिफ्ट हो जाइए, वहां पे थोड़ी अच्छी चीज देखने को मिल जाएगी। एल्स एप्पल की A16 में सबसे अच्छी परफॉर्मेंस है। और यही मैं चीज आपको समझाना चाहता था, क्योंकि अगर आप लोगों ने इसके बेंचमार्किंग रिजल्ट भी देखे होंगे तो वहां पे एप्पल का A16 Bionic और Snapdragon 8 plus Gen 1 बहुत आगे निकल जाते हैं टेंसर के G2 के कंपैरिजन में। क्योंकि टेंसर में देखा जाए तो यहाँ पे Google ने इसके आर्किटेक्चर, इसकी फैब्रिकेशन प्रोसेस, ना ही इसके जीपीयू पे कोई काम किया है। ये इन्होंने स्टॉक यहाँ पे जो रहते वो उठाए, उसको अपने प्रोसेसर के अंदर डाला और वो यहाँ पे चिपका रहे हैं। और इसी वजह से इसके जो बेंचमार्किंग स्कोर है ऐसा लगता है कि पिछले साल का कोई प्रोसेसर उठा लिया है। लेकिन Google ने यहाँ पे खेल इन सब के अंदर नहीं खेला, लेकिन Google ने यहाँ पे खेल खेला अपनी एआई के अंदर। और उसमें से एक इंपॉर्टेंट चीज होती है Google का ISP. यहाँ पे जैसे की बात करूं अगर मैं Google के ISP की, तो यहाँ पे Google का कस्टम ISP है जिसके अंदर इमेज सिग्नल प्रोसेसिंग होती है और इमेजेस के अच्छे आउटपुट रहते हैं। इसका यूज ये फोटोग्राफ और वीडियोस दोनों में कर रहे हैं। और Google ने यहाँ पे खुद के ISP को यूज करके कुछ बेहतरीन फीचर निकाले, जिसकी बात करें सिनेमैटिक ब्लर फॉर वीडियोस, जैसे कि सिनेमैटिक वीडियो यहाँ पे ब्लर हो जाएगा। इसके साथ ही बात की जाए तो नाइट साइट फोटोग्राफी होती है, उसकी स्पीड भी यहाँ पे 2x इंप्रूव की गई है। इसके साथ ही 10 बिट HDR का भी सपोर्ट देखने को मिलेगा वीडियो फोटोग्राफी के अंदर भी। इसके साथ ही यहाँ पे आपको एक्टिव स्टेबलाइजेशन देखने को मिलेगा और सभी कैमरा से आप 4K 60 FPS में वीडियोस को रिकॉर्ड कर सकते हैं।
ये चीजें अच्छे तरीके से करेगा और एफिशिएंटली करेगा, और ये यहाँ पे Google के कस्टम ISP का काम है। वहीं बात करें क्वालकॉम के स्नैपड्रैगन का क्या, तो यहाँ पर भी देखा जाए तो यहाँ पे आपको 18 बिट का ट्रिपल ISP आर्किटेक्चर देखने को मिलता है। और बात की जाए तो ISP तो यहाँ पे क्वालकॉम ने एक अच्छा लगाया स्नैपड्रैगन के अंदर, लेकिन जो मोबाइल फोन कंपनीज होती है उसके ऊपर डिपेंड करता है कि वो इस ISP का कैसे फायदा उठा रही है। जैसे की बात किया तो यहाँ पे आप 8K में HDR वीडियो भी रिकॉर्ड कर सकते हैं, लेकिन 8K HDR video recording का फीचर कितने फोन्स में आता है। ऐसी बात की जाए तो यहाँ पे आपको 18 बिट का ISP देखने को मिल रहा है और भी काफी सारी चीजें। वही बात करें एप्पल के A16 Bionic की, तो उन्होंने भी चीजें यहाँ पे चेंज करी और उन्होंने अपने सिनेमैटिक वीडियो को पहले से थोड़ा ज्यादा बेटर बनाया, स्टेबलाइजेशन को यहाँ पे थोड़ा और इंप्रूव किया है और साथ ही साथ बड़े सेंसर से प्रो रॉ वाली चीजों को यहाँ पे प्रोसेस ये लोग कर रहे हैं। कहने का मतलब ये कि काफी सारी चीजें यहाँ पे एप्पल ने अपनी A16 Bionic के साथ इंट्रोड्यूस करी है, लेकिन फिर भी देखा जाए तो फीचर रिच और बाकी सब मामलों के अंदर यहाँ पे Google का ISP थोड़ा ज्यादा आगे निकल रहा है, क्योंकि रिजल्ट्स वगैरह इनिशियल लेवल पे लगा है कि Google ने यहाँ पे एक अच्छा काम किया। फिर मैं कहूंगा कि एप्पल, फिर मैं कहूंगा स्नैपड्रैगन का, क्योंकि स्नैपड्रैगन का डिपेंड करता है कि कंपनी उसका अच्छे तरीके से काम करती है कि नहीं करती। लेकिन Google ने यहाँ पे क्या काम किया, जो ISP बनाई ना उसका एफिशिएंटली और परफेक्टली यूज कर रहा है, इसलिए Google वालों का जो कैमरा रहता है वो काफी बेहतरीन देखने को मिलता है। और इसके साथ ही बात होती है AI के लिए, क्योंकि बात किया तो Tensor G2 के अंदर आपको Google की खुद की बनाई हुई टेंसर प्रोसेसिंग यूनिट देखने को मिलती है, जिसके बारे में उन्होंने बोला कि state of the art AI वाली यूनिट है और फोन के अंदर जितने भी AI वाले टास्क होते हैं वो उस चिप के यूज करके यहाँ पे किए जाएंगे। तो देखा जाए तो ये एक ऐसी चीज है जहां पे Google ऑलरेडी मास्टरी कर रखी है। और देखा जाए तो Google हमेशा से AI का नाम लेते हैं और कहते हैं कि AI का यूज करके हम फोन का एक्सपीरियंस आप लोग के लिए बेटर बनाएंगे, और यही एक चीज यहाँ पे Google ने अपने फोन के साथ इधर करी है। इसलिए बोलना चाहूंगा AI हो गया, ISP हो गया, यहाँ पे Google वाले बहुत ही ज्यादा अच्छी लीड ले रहे हैं। लेकिन कौन सी एक ऐसी जगह है जहां पे अभी भी Google सबसे ज्यादा पीछे है, और वो है 5G Connectivity. अगर आप लोगों को नहीं मालूम तो यहाँ पे Tensor G2 के अंदर अभी भी सैमसंग का ही G5300B 5G modem introduce किया। देखा जाए तो काफी ज्यादा इंफीरियर है एज कंपेयर टू जो स्नैपड्रैगन का मोडेम जो आपको एप्पल भी यूज कर रही है, और यहाँ पे Snapdragon 8 plus Gen 1 में भी देखा जाए तो 8 प्लस जेन 1 एप्पल की A16 Bionic, इनके अंदर जो आपको 5G modem मिलता है वो सबसे बेहतरीन है, सबसे अच्छा सपोर्ट है और सबसे अच्छी कनेक्टिविटी प्रोवाइड करेगा। लेकिन अंदर की बात यहां पर यह कि अभी भी एप्पल के आईफोन्स के अंदर इंडिया में 5G का सपोर्ट नहीं है और आने वाले समय में 5G का सपोर्ट आएगा। और सिमिलर कहानी Google Pixel 7 के साथ भी है, ना ही Google Pixel 6a में, ना ही Google Pixel 7, 7 Pro India में 5G सपोर्ट करते हैं। हालांकि भर भर के 5G के बैंड इन्होंने यहाँ पर डाले हैं, लेकिन इंडिया में इनके फोन्स की कंपैटिबिलिटी नहीं है। अभी अपडेट आने से चीज यहाँ पर इनेबल होगी और उसके बाद यहाँ पे लोग 5G का मजा ले पाएंगे।
लेकिन फिर भी कनेक्टिविटी के टर्म्स में अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे सैमसंग वाला जो 5G modem है वो थोड़ा पीछे खिसक जाता है, स्नैपड्रैगन वाला थोड़ा यहाँ पे आगे आ जाता है, क्योंकि ओवरऑल आपको एक बेटर चीज यहाँ पे देखने को मिलेगी। तो देखा तो ये एक चीज है। ऊपर से बात की जाए तो क्वालकॉम वाले अपने 5G modem को और ज्यादा बेटर करो और कहा गया कि क्वालकॉम का X70 5G modem Galaxy S23 में आने वाला है और वो कुछ स्पेशल 5G features को इंट्रोड्यूस करेगा, पहले से ज्यादा एफिशिएंट होगा, 5G के अंदर बैटरी भी कम खाएगा, अच्छा बैटरी बैकअप भी निकालेगा, हीटिंग भी कम करेगा और 4G से बेटर एक्सपीरियंस प्रोवाइड करेगा। खैर हालांकि हमें मालूम है कि क्वालकॉम स्नैपड्रैगन वाले जो अच्छे 5G modems बना रहे हैं, लेकिन उसके लिए हमें थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा। लेकिन बात की जाए तो यहाँ पे 5G की कहानी देखा जाए तो जहाँ पे एप्पल और स्नैपड्रैगन यहाँ थोड़े से आगे निकल रहे हैं, लेकिन भाई एप्पल के अंदर अभी अपडेट नहीं आया। तो देखा तो ये एक बात है यहाँ पे। ऊपर से बात की जाए तो अभी देखा है तो Snapdragon 8 plus Gen 1 की परफॉर्मेंस और टेंसर की परफॉर्मेंस में काफी बड़ा डिफरेंस है, जो अभी अगले महीने और बड़ा हो जाएगा जब 8 जेन 2 आएगी। लेकिन आपको निराश होने की यहाँ पे जरूरत नहीं है। क्या आप लोगों ने कभी सोचा कि यहाँ पे जो टेंसर है वहां पे सैमसंग एक्सिनोस की मदद उन्होंने क्यों ली? देखो Google वाले एक मोबाइल फोन का प्रोसेसर बनाना चाहते थे और अगर आपको मोबाइल फोन के प्रोसेसर की कहानी नहीं पता तो 2 से 2.5 साल की आर एन डी लगती है एक मोबाइल फोन का प्रोसेसर बनाने के लिए। और यहाँ पे जो Google थी वो जल्दी से जल्दी बनाना चाहती थी, तो उन्होंने यहाँ पे अभी सैमसंग की मदद ले ली, शॉर्टकट तरीका अपनाया, एक्सिनोस को लिया, उसके अंदर मॉडिफिकेशंस वगैरह करे, सैमसंग से बनवा लिया, अपने फोन के अंदर डाल दिया। और इस बार भी देखा तो कोई ज्यादा बड़े चेंजेस नहीं करे, कुछ वहां पे चेंजेस करे जहां वो करना चाहते थे, बाकी मोर और लेस आर्किटेक्चर डिजाइन काफी चीजें यहाँ पे सिमिलर रखी। अब इसके पीछे का रीजन ये कि हो सकता है अगले साल जो Google है वो अपना एक अलग ही प्रोसेसर बनाए जिसके अंदर ए टू जेड वो कंट्रोल करे। हो सकता है कि आने वाले समय में जो टेंसर है वो प्रॉपर एक नया चिपसेट हो जो पूरे नए आर्किटेक्चर पे हो, कुछ सारी चीजें उसके अंदर नहीं हो, और उसके बाद आपको एक ऐसा एक्सपीरियंस दे जैसा आप लोग यहाँ पे किसी भी फ्लैगशिप या प्रीमियम फोन से एक्सपेक्ट करते हैं। अभी भी वैसी चीजें, लेकिन अब आने वाले समय में अगर Google एंड टू एंड अपना खुद का प्रोसेसर बनाएगी तो और एक बेटर बात होगी। और यही एक रीजन है कि अभी सैमसंग का सहारा ले रहे थे तो यहाँ पे Google अभी सिर्फ 3 साल की android अपडेट्स को प्रोवाइड करवा पा रहा है, जबकि खुद सैमसंग अपने फोन में 4 साल की। लेकिन आने वाले समय में अगर टेंसर अगर पूरा Google खुद से बनाए और जनरेशन 3 जनरेशन 4 में अगर सैमसंग को डिच करके पूरी तरीके से लोग अपने उस आर्किटेक्चर पे आ गए ना, तो आपको लंबा सॉफ्टवेयर सपोर्ट, क्या पता 5-5 साल तक के android वर्जन के अपडेट्स भी देखने को मिल जाए। अगर ऐसा होता तो काफी ज्यादा कमाल की बात होगी। लेकिन फिलहाल के तौर पर दोस्तों ये कहानी होती है यहाँ पे Tensor G2 versus Snapdragon 8 plus Gen 1 versus आपका एप्पल की A16 Bionic। आप लोगों की फेवरेट प्रोसेसर कौन सा है ये बात नीचे कमेंट बताना भूलना। वीडियो पसंद लाइक करना। Thank you आपको वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन में। Good bye.